अगर कोई बाबा को कोई बाबा किरपा करो बीमारी ठीक कर दो तो बाबा ने आज कहा कि किरपा अधी मांगना व्यारत है फालतु है कोई फाइदा नहीं होना बाप आए हैं रूहानी सर्जन बनकर आत्मा की बीमारी निकालने इसलिए कुछ भी राय लेनी है तो बाबा से ल फिर बाबा ने कहा दिन प्रते दिन आयू कम होती जा रही है दिन महिने वर्ष बीतते जा रहे हैं तो कितनी स्पीड से समय जा रहा है इसलिए सेकिंड भी व्यर्थ ना जाए जर्मुई जग्मुई में अपना टाइम वेश्ट नहीं करना हाँ अगर कोई आपके सामने आकर इदरोदर की बात करता है तो समझना चाहिए यह हमारा यह हमारा दोस्त और दुश्मन है यह जिससे आत्मा की उन्नती हो को ऐसी बाते करें तो ठीक है नहीं तो समझो इसके अंदर माया परवेश है और यह हमारा दुश्मन बनकर रहा है जो ऐसी ऐसी बाते करकि हमारा रखना है फिर बाबाने कहा याद के लिए कि याद बहुत जरूरी है उटते बैठते चलते फिरते तो याद करना है लेकिन औरों को भी याद दिलाना है याद सही कल्यान होगा अपना कल्यान चाहते हो दूसरों को चाहते हो तो अगर खाना खाओ सनान करने जाओ तो भी याद है अच्छा जो बोजन बनाते हैं उनके लिए बाबा ने खास का आपको तो पूरा योग युग धोकर ही बोजन बनाना है क्योंकि योग सही ताकत आएगी जीयदान मिलता है योग से और लाश्ट में बाबा ने कैसी बात कही कि अभी ना याद की बहुत अच्छी प्र ऑपी सो की कित्मेंखि शोर हो रहा है अगार कित IBM भी हला होरा हो यो अंदर विलकुल श्यान्त क्योंकि लाश्ट में बॉंस फटेंगे में भूकम पाएंगे तो अएसे समय पर बाहर हल चल होगी अंदर हल चलना हो अंदर से हरे को अचल रहना है तब पास होगी बाबा ने का जो सर्विसेबल लाइक बच्चे हैं लाश्ट के द्रिश्य वही देख पाएंगे इसलिए अभी से अपने को मजबूत बनाओ कितोना भी शोर गुल हो रहा हो अंदर शांत रहना है यह प्रैक्टिस करने है और चेक भी करते रहना है क्या हम शांत रह सकते हैं क्योंकि कई बार बाबा कहते हैं ग्यान सुनने में शोर का आवाज का विगन पढ़ता है परन्तु योग में अगर बाहर बाजे बज रहे है डीजे बज रहा है तो उसका असर नहीं आना चाहिए जब साकार में ब्रह्मा बाबा थे तो शिबाबा ने कहा इस साकार को भी याद करेंगे ना तो वो याद भी निश्फल है आप सोचिए साकारी ब्रह्मा बाब को याद करने मे भी कल्यार्णी निष्फल थे पाप भी नहीं, और पुन्ने भी नहीं, निष्फल बाबा ने कहा, इसलिए किसी भी देहधारी को याद नहीं करना, किसी में आ सकती नहीं, याद करो एक सदगती दाता शिबावक, अगर देहधारी को याद किया तो दुर्गती मिलेगी और बाप को याद करेंगे तो बाप के पास बाप के घर पहुंच जाएंगे नहीं तो यहीं भुद्धी लटकी रहेगी तो लास्ट में वो चीज़े याद आएंगे अभी जिनको याद करते हैं लास्ट में वही चीजे याद आएंगी और वह समझो आपके लिए विगन बन जाएगा